नमस्कार, आज हम लोग लेखक के नामों का अध्ययन करेंगे। तो पहला पाठ है भीमराव अंबेडकर, जिनकी रचना है श्रम विभाजन और जाति प्रथा। यह कौन सी विधा है? तो निबंध है। और प्रमुख पात्र इसमें जाति प्रथा की व्यापकता है। और उनकी रचनाएं कौन सी हैं? The caste in India, near mechanism, Buddha and his Dhamma. दूसरा है नलिन विलोचन शर्मा, विष के दांत। ये कौन सी विधा है? तो कहानी है। और इसमें प्रमुख पात्र कौन है? तो सेन साहब और खोखा मदन गिरधर। उनकी जो प्रमुख रचनाओं में से एक है दृष्टिकोण, साहित्य का इतिहास, दर्शन, विष के दांत और अन्य प्रकाशित कहानी। मैक्स मूलर, भारत से हम क्या सीखें, क्या है ये विधा? तो भाषण है। भारत की विशेषताओं का वर्णन है। इस पाठ में भारत की जो विशेषताएं हैं उसको लेखक ने यहाँ पर वर्णित किया है। हितोपदेश, मेघदूत, कंठ और केन उपनिषद का जर्मन अनुवाद इन्होंने किया है। हजारी प्रसाद द्विवेदी, नाखून क्यों बढ़ते हैं, लेखक हैं, पाठ का नाम है ये। यह है एक ललित निबंध। तो क्या है इसमें? मानवतावाद, इसका जो भावना है किस प्रकार की मानवता भाव है इसमें। अशोक के फूल, कुटिज, बाणभट्ट, आत्मकथा, विचार तर्क, कबीर। गुणाकर मूले, नागरिक लिपि क्या है? तो ये निबंध है। क्या है? निबंध है। नागरिक लिपि का इतिहास, इसमें बहुत सारी लिपियों के बारे में बताया गया है कि कितनी लिपियां हैं और किस प्रकार से हमारे समाज में ये व्याप्त हैं। अक्षरों की कहानी, प्राचीन भारत के इतिहास, वैज्ञानिक और नक्षत्र लोक इनकी प्रमुख रचना है। अमरकांत, तो इनकी रचना है बहादुर, जो कि पाठ का नाम है। ये एक विधा है, तो कौन सी विधा है? कहानी। बहादुर निर्मल किशोर इसका पात्र है। जिंदगी और जोक, देश के लोग, मौत का नारा, ये इनकी रचना है। बहादुर एक कहानी है जो मार्मिकताओं से भरी हुई है। रामविलास शर्मा, परंपरा का मूल्यांकन, ये भी एक निबंध विधा है। बहुत सारी विधाएं होती है हिंदी में, तो निबंध भी एक विधा है जो आप मेरे वीडियो में देखे होइएगा। साहित्यिक चिंतन है, इसमें साहित्य में जो चिंता व्यक्त की जा रही है उसका यहाँ पर प्रदर्शित किया गया है।
निराला की साहित्य साधना, भारतेंदु, हरिश्चंद्र, प्रेमचंद और उनका युग। रश्मि वाजपेयी, जीत जीत मैं निरखत हूँ। ये जो है जीत जीत मैं निरखत हूँ, क्या है? तो साक्षात्कार है, जो आमने सामने बात बैठकर होती है, जिसको हम साक्षात्कार के रूप में समझते हैं। इसमें किसका भाव है? तो बिरजू महाराज की रेखा चित्रण किया गया है। अशोक वाजपेयी आविन्यो एक यात्रा वृत्तांत है। तो ये क्या है? यात्रा वृत्तांत मतलब जब हम यात्रा करने जाते हैं तो वो अपनी अनुभवों को जो फिरो कर लिखते हैं उसको हम यात्रा वृत्तांत कहते हैं। एक पतंग अनंत के तत्पुरुष बहुरी अकेली। विनोद कुमार शुक्ल मछली एक कहानी है जो कि दीदी संतू और नरेंद्र के भावभंगिमा को प्रदर्शित करती है। पेड़ पर कमरा महाविद्यालय। यतेंद्र मिश्र नौबत खाने में इबादत। यह है व्यक्ति चरित्र। एक व्यक्ति के जो चरित्र रूपण जो हिंदी में किया जाता है उस विधा का यहाँ पर प्रयोग किया गया है। प्रमुख पात्र कौन से हैं? तो बिस्मिल्लाह खां हैं। उनकी रचनाएं कौन कौन सी है यतेंद्र जी की? तो यदा कदा, ड्योढ़ी और आलाप गिरजी। आगे है महात्मा गांधी, शिक्षा और संस्कृति। ये शिक्षा शास्त्र और संस्कृति ये जो विधा है उसको प्रदर्शित करता है। इनकी रचना है हिंद स्वराज, सत्य के साथ मेरा प्रयोग। अब हम चलते हैं पदखंड की ओर। गुरु नानक, राम नाम बिनु वीर थी जो नर दुख में दुख नहीं मानी। ये इनकी रचना है। ये कविता है और भक्ति काल की कविता है। आपसे पूछा जाता है कि कौन सी काल की कविता है, तो भक्ति काल की है। लेखक की प्रमुख कृति कौन सी है? जप्पू जी साहिला, रसखान, प्रेम अनन्या श्री राधिका। ये भी कविता है जिसमें प्रेम के बारे में बताया गया है और ये भी भक्ति कवि थे और भक्ति काल के ही थे। इसकी एक प्रमुख रचना सुजान रसखान प्रेम वाटिका है। घनानंद अति सुधो स्नेह को, ये कविता है जो ये भी भक्ति काल का है। सुजान सागर, विरल लीला, प्रेम पथिक, प्रेम घन स्वदेशी कविता है जिसमें देशभक्ति और आधुनिकता का बड़ा ही सांस्कृतिक और मार्मिक चरित्र चित्रण इन्होंने किया है। प्रेम घन सर्वस्व। सुमित्रानंदन पंत, भारत माता ग्राम वासिनी, ये कविता है देसी वंदना और छायावादी काल के कवियों में से एक सुमित्रानंदन जी की ये बहुत ही मार्मिक रचना है। पलवत, वीणा, गुंजन, युवानी और लोकायत।
रामधारी सिंह दिनकर जनतंत्र का जन्म कविता है। इसका मूल भाव है जनतंत्र की महत्ता। जनतंत्र का जन्म जो रामधारी सिंह दिनकर की रचना है, बहुत ही मार्मिक है। रेणुका, रसवसंती, हुंकार, रश्मि रथी, चक्रवत और कुरुक्षेत्र बहुत सारे अध्यायों का इन्होंने लेखन किया है। वत्सल अज्ञेय जी हिरोशिमा कविता है, मानव त्रासदी की संस्कृति प्रगतिवादी। इसमें जो हिरोशिमा पर बम गिराया गया है उसका बड़ा ही मार्मिक इन्होंने चित्रण किया है। वावड़ा अरेरी आंगन के पार द्वार, हरी घास का क्षण भर। कुंवर नारायण एक वृक्ष की हत्या कविता है। इसका पर्यावरण आधुनिक काल, पर्यावरण में इसका क्या प्रभाव पड़ता है, एक वृक्ष की जब हत्या होती है उसको बड़ा ही सुंदर ढंग से इन्होंने प्रस्तुत किया है। चक्रव्यूह प्रवेश इन दिनों आदंग आगंतुक। वीरेंद्र डंगवाल हमारी नींद कविता है। यह जीवन संघर्ष और आधुनिक कला का एक पौधा किस प्रकार से जन्म लेता है उसको इन्होंने प्रदर्शित किया है। दुष्चक्र में सृष्टि इसी दुनिया में, अनामिका अक्षर ज्ञान कविता है। समसामयिक बोध और आधुनिक, जो हमारे घर में हमारे बच्चों में समसामयिक बोध जो पहली पाठशाला है उसको उन्होंने बहुत ही अच्छे ढंग से प्रस्तुत किया है। गलत पते की चिट्ठी, बीजा अक्षर, अनुपस्थिति। जीवनादास लौट कर आऊंगा फिर, ये जो कवि हैं रविंद्रनाथ टैगोर के समतुल्य और बंगला भाषा के बड़े ही अच्छे कवि में से एक आते हैं। कविता देश प्रेम आधुनिक काल, देश में जो प्रेम उनकी भावनाओं को बड़ा ही लौट कर आऊँगा, ये देश की जो प्रेम कथा है उसको आधुनिक काल में लिखा है। झरा पालक, वनवाला सेन, महापृथ्वी, रेनियर मारिया रिल्के, मेरे बिना प्रभु कविता है। यह जर्मन के कवि थे और आधुनिक भावबोध का बड़ा ही इन्होंने मार्मिक ढंग से प्रस्तुतिकरण किया है। Life and song adventure लॉसर एस्क्रोफाइंस। वर्णिका में दही वाली मंगम्मा श्रीनिवास जी की रचना है। ये कहानी है मंगम्मा और नगम्मा की। यह जो भी कहानी है माँ के ऊपर समर्पित है। ढहता विश्वास सात कोड़ी होता है कहानी है लक्ष्मी की। माँ ईश्वर पटेल लीकर कहानी है माँ और मंगू की। नगर सुजाता कहानी है पापति और धरती कब तक घूमेगी। सांवर दैया कहानी है माँ और सीता का। यह वीडियो आप लेखक के परिचय के ऊपर देख रहे थे। यह वीडियो मैं New Education Point के तरफ से आपके लिए लाया हूं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।